Hello students, welcome to AEC Plus, a digital platform of advanced engineering classes. मैं हूं अनामिका सिंह और आज मैं लेकर आई हूं एक बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर जिसका नाम क्या है भाई, chemistry in everyday life. यानी कि हम रोजमर्रा की जिंदगी में रसायन के बारे में जानेंगे, Chemistry के बारे में जानेंगे। आपने इस तरीके के चैप्टर का नाम कई बार सुना होगा, लेकिन आज तक पता नहीं चल पाया होगा कि भाई इस एक्चुअल चैप्टर में हमें पढ़ना क्या है। काफी सारे स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा कंफ्यूज होते हैं कि इस चैप्टर में कौन-कौन सी चीजें आती हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ, हमारी डेली लाइफ में जो हम Chemistry वाली चीजें यूज करते हैं वो हम एक्चुअली में आज डिस्कस करेंगे कि हमारे डेली लाइफ में हम Chemistry या रसायन का कैसे प्रयोग करते हैं। जैसे नॉर्मली मैं आपसे कहती हूँ ना कि फिजिक्स या Chemistry या बायोलॉजी या मैं कहूँ साइंस, ये हमारे चारों तरफ होती है। फिर आप लोग सोचते हैं कि मैम चारों तरफ हमारे साइंस कैसे है। फिर मैंने कई बार आपको बताया है कि बायो अगर देखना है तो तुम अपने शरीर में देख लो, भाई जूलॉजी को देखना हो अपने शरीर में देख लो, एक छोटा सा कीट वो भी बायोलॉजी में ही आता है, एक बड़ा सा हाथी भी बायोलॉजी में ही आता है, हम भी बायोलॉजी में आते हैं जो कि जूलॉजी वाले सेक्शन में हम सब। और वहीं अगर मैं आपसे बोलूं कि हमारे चारों तरफ जो प्लांट्स होते हैं, कई ऐसे भी प्लांट्स हैं कि हम जिन्हें डायरेक्टली देख नहीं सकते हैं, क्यों? क्योंकि वो हमारे आसपास नहीं है, है ना भाई। प्लांट्स भी कई तरीके के होते हैं, हमारे साइंटिस्ट ने लगभग 600 से ज्यादा प्लांट्स के बारे में बताया है, तो भाई हम तो नहीं देख सकते, हमारे आसपास तो केवल घर ही घर हमको देखते हैं। लेकिन अगर प्लांट्स के बारे में अगर हमें पढ़ना होता है तो हम बॉटनी में पढ़ते हैं। सो साइंस में, बायोलॉजी में इतनी चीज कवर हो गई तो आसपास हुआ ना साइंस, हाँ या ना। फिर बात आती है कि मैम फिजिक्स कहाँ होती है। फिजिक्स भी चारों तरफ है। ये जो साउंड है, मेरा साउंड आप तक जाना, यहाँ पर क्या काम कर रहा है, फिजिक्स काम कर रही है। इलेक्ट्रिसिटी, विद्युत, यहाँ पर भी फिजिक्स काम कर रही है। इसी के साथ साथ अगर मैं मोशन की बात करूं, गतिकी का बात करूं, यहाँ पर भी फिजिक्स काम कर रही है। और अगर मैं आपसे बोलूं और कौन-कौन सी चीजें आती हैं, ऐसे ध्यान में नहीं आता कई बार, तो अगर पढ़ाने जाओ तो ग्रेविटेशन, गुरुत्वाकर्षण, यहाँ पर अब क्या काम कर रहा होता है, तो यहाँ सब जगह फिजिक्स काम कर रही होती है। और वहीं अगर मैं आपसे बोलूं यूनिट्स के बारे में बताना है, जैसे मास हो गया, वेलोसिटी हो गया, यहाँ पर भी फिजिक्स काम कर रही होती है। फिर मैम Chemistry में क्या क्या आती है, Chemistry हमारे चारों तरफ कैसे है, तो रोजमर्रा की जिंदगी में तो Chemistry मैं अभी बताऊंगी, लेकिन Chemistry है हमारे चारों तरफ। हमारे चारों तरफ ठोस पदार्थ होते हैं, द्रव पदार्थ होते हैं, गैसीय पदार्थ होते हैं। Chemistry हुई ना चारों तरफ, बिल्कुल हुई, है ना। हम यहाँ पर एटम के बारे में देखते हैं, एटम किसी भी पदार्थ की सबसे छोटी इकाई होती है, तो ये भी क्या हुई बेटा, Chemistry हुई। तो ऐसे अगर हम Chemistry भी पढ़ना चाहें ना तो उसमें भी बहुत कुछ है। लेकिन अब ये चीज तो आपके दिमाग में बैठ गई होगी कि हमारे चारों तरफ साइंस तो है, वो किसी ना किसी रूप में है, बस हमें उसे देखना है कि वो किस रूप में है, ठीक है। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं आज के अपने प्यारे से सेशन को।
पर इस प्यारे से सेशन को स्टार्ट करने के पहले वीडियो को लाइक कर देना, इसे शेयर कर देना अपने उन सारे दोस्तों के साथ जो एक्चुअली में ये चैप्टर पढ़ना चाहते हैं। इसी के साथ साथ अपने प्यारे प्यारे से कमेंट्स करना नहीं भूलिएगा। सो, हम स्टार्ट करते हैं प्रमुख विस्फोटक से। हम कुछ मेजर एक्सप्लोजिव एक्सप्लोजिव से पढ़ना शुरू करते हैं, यानी कि विस्फोटक क्या होते हैं उनके बारे में जानते हैं। अब विस्फोटक का कभी भी नाम आता है तो हमें कुछ चुन्नू मुन्नू से नाम पता होते हैं, लेकिन उन चुन्नू मुन्नू के नाम से तो हम हमारा काम चल नहीं सकता है। तो मैं जितने भी तरह के विस्फोटक होते हैं उनके बारे में बात करूंगी, एक्सप्लोजिव्स के बारे में बात करूंगी। तो क्या आप सभी तैयार हैं? और अगर तैयार हैं तो चलो सबसे पहले हम पढ़ते हैं डायनामाइट के बारे में। किसके बारे में पढ़ेंगे? तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे डायनामाइट के बारे में। मैम ये एक तरीके का एक्सप्लोजिव है क्या? बिल्कुल है, ये विस्फोटक होता है। इसका आविष्कार जो है भाई वो सन 1867 ईस्वी में, कब हुआ? 1867 ईस्वी में अल्फ्रेड नोबेल ने किया था। क्या नाम था भाई? तो अल्फ्रेड नोबेल ने किया था। यह नाइट्रोग्लिसरीन को किसी अक्रिय पदार्थ जैसे लकड़ी के बुरादे में अवशोषित करके बनाया जाता है। किसमें एब्जॉर्ब करके बनाया जाता है? तो लकड़ी के बुरादे में इसे एब्जॉर्ब करके, अवशोषित करके बनाया जाता है। क्या मेरी बात समझ में आई? तो हमने देखा डायनामाइट के बारे में कि इसका आविष्कार कब हुआ भाई, 1867 में। वैसे मैं बता दूं कि इनके आविष्कारों से ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं आता है कि कब हुआ। ईयर तो तुम बस याद कर लेना, लेकिन ईयर याद करके बिल्कुल सीरियस हो जाना है तो इतना सीरियस नहीं होना है, ठीक है। तो हमने क्या देखा भाई, इसका आविष्कार 1867 ईस्वी में अल्फ्रेड नोबेल ने किया था। इसी के साथ ये नाइट्रोग्लिसरीन को किसी अक्रिय पदार्थ जैसे कि लकड़ी के बुरादे में अवशोषित करके ही बनाया जाता है। नेक्स्ट आते हैं, जिलेटिन डायनामाइट में नाइट्रोसेलुलोज की मात्रा उपस्थित रहती है। किसमें क्या उपस्थित होता है? तो जिलेटिन डायनामाइट में नाइट्रोसेलुलोज की मात्रा जो है वो उपस्थित होती है, प्रेजेंट रहती है। इसके विस्फोट के समय उत्पन्न गैसों का आयतन बहुत अधिक हो जाता है। मतलब जब इसका विस्फोट होता है तो उस समय जो गैसों का आयतन होता है, यानी कि जो वॉल्यूम होती है वो कैसी होती है, बहुत ज्यादा हो जाती है। That means विस्फोट के टाइम वो क्या होने लगेगी, इंक्रीज होगी। विस्फोट जब होगा तो वो क्या होगी, इंक्रीज होने लगेगी, गैसियस फॉर्म में ऐसा होता है। आधुनिक डायनामाइट में नाइट्रोग्लिसरीन की जगह पर सोडियम नाइट्रेट का यूज किया जाता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पहले किसका यूज होता था? तो पहले यूज होता था नाइट्रोग्लिसरीन का, लेकिन अब की एट प्रेजेंट की हम बात करें, आधुनिक समय की अगर हम बात करें तो उसमें डायनामाइट में नाइट्रोग्लिसरीन की जगह पर किसका यूज होता है, सोडियम नाइट्रेट का यूज होता है। किसका यूज होता है भाई? सोडियम नाइट्रेट का यूज होता है। क्या मेरी बात समझ में आई? तो ये हमने सबसे पहले किसके बारे में जाना है, प्रमुख विस्फोटक में हमारा सबसे पहला पॉइंट, और वो क्या था? तो वो था भाई डायनामाइट। सेकंड आते हैं अपने अपने डिस्कशन के पॉइंट की तरफ, जो कि क्या है, ट्राई नाइट्रोटोलुइन।
अब आप कहेंगे कि मैम ये विस्फोटक हैं क्या, हमें तो बस, हम तो देखते हैं कि विस्फोटक क्या होता है, हमने कभी नाम नहीं पढ़ा, लेकिन नाम तो पता होना चाहिए। फिर यही चीजें पेपर में आती हैं तो आप उन्हें घूर के देखते हो कि अरे भाई ये क्या आ गया पेपर में। तो ऐसा नहीं है, हमें किसी को घूर के नहीं देखना है, हमें अपनी पढ़ाई करनी है और हम अपनी पढ़ाई के अकॉर्डिंग ही वहां पर जाएंगे और इस तरीके का कोई रिएक्शन ना हो कि हम फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं इसलिए हम उसे ध्यान से पढ़ेंगे। सो, हमने देखा ट्राई नाइट्रोटोलुइन के बारे में, ये टॉलविन, इस टॉलविन के बारे में बात करें तो ये C six H five C H three के साथ सांद्र H two S O four एवं सांद्र एच एन ओ थ्री की क्रिया से बनाया जाता है। इसकी विस्फोटक गति सिक्स नाइन डबल जीरो मीटर प्रति सेकंड है। लो भाई, हमें ये भी पता चल गया कि ये किन किन के मेल से बनता है। वैसे इस तरीके के क्वेश्चन बहुत रेयरली पूछे जाते हैं, मतलब ये मान के चलो कि अगर आपकी किस्मत बहुत ही बुरी होगी ना, बहुत ही बेकार होगी, तो इस तरीके के क्वेश्चंस आएंगे। जैसे कई बार हम पेपर देने जाते हैं और हम सोचते हैं ना, मतलब कुछ क्वेश्चन ऐसे आते हैं तो हम सोचते हैं यार मेरी किस्मत कितनी बेकार है, मतलब ये क्वेश्चन मेरे पेपर में आया, मैंने तो कभी सोचा ही नहीं था। तो हाँ, तो अगर ऐसा ही आपके साथ होना होगा, वैसे ऐसा हम किसी पे ब्लेम नहीं कर सकते, लेकिन होता है भाई जीएस में तो ब्लेम करना बनता है, क्योंकि जीएस एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है और इस तरीके के क्वेश्चन भी आने लगे तो, हालांकि मैम आपको पूरा बता रही हैं। अब नेक्स्ट आते हैं फिर हम इसी के साथ ट्राई नाइट्रोफिनॉल के बारे, फिनॉल के बारे में। इसे पिक्रिक अम्ल भी कहते हैं। कौन सा अम्ल बोलते हैं? तो इसे पिक्रिक अम्ल के नाम से भी जाना जाता है, ट्राई नाइट्रोफिनॉल इसका नाम है, टीएनपी के नाम से बेसिकली ये जाना जाता है। ये फिनॉल एवं सांद्र एच एन ओ थ्री अम्ल की क्रिया से बनाया जाता है। अच्छा, थोड़ा थोड़ा करके जरूर याद कर लेना कि ये किसके मेल से बनाया गया था, है ना। और थोड़ा थोड़ा ये भी याद कर लेंगे कि जो ट्राई नाइट्रोफिनॉल होता है वो किन किन के मेल से बनता है। इसी के साथ नेक्स्ट आते हैं फोर्थ नंबर पे ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन के बारे में, है ना। अब हम विशेष रूप से टीएनजी के बारे में जान रहे हैं, ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन के बारे में जान रहे हैं। ये एक रंगहीन तेलीय द्रव होता है। भाई सबसे पहले तो ये ऑयल के फॉर्म में होता है और लिक्विड स्टेट में पाया जाता है। ऑयल कैसा होता है? द्रवीय होता है, लिक्विड स्टेट में ही तो पाया जाता है। सो यस, ये भी ऐसे ही होगा। तो ये एक पहली बात तो रंगहीन होता है, that means ये कैसा होता है? कलरलेस होता है, इसमें कलर नहीं पाया जाता। ये कैसा होता है? कलरलेस होता है। तो यह एक रंगहीन तेलीय द्रव है और इसे नोबेल का तेल भी कहा जाता है। यह डायनामाइट बनाने के काम आता है। क्या बनाने के काम आता है? डायनामाइट बनाने के काम आता है, जो कि अभी हमने देखा था, है ना। नेक्स्ट आते हैं, ये सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल व सांद्र नाइट्रिक अम्ल की ग्लिसरीन के साथ अभिक्रिया करके बनाया जाता है। हमने क्या देखा कि ये किसकी किससे अभिक्रिया कर रहा है, तो सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल और सांद्र नाइट्रिक अम्ल जो होता है, इन दोनों की आपस में क्रिया होगी और फिर ये क्या बनाया जाएगा, ग्लिसरीन के साथ अभिक्रिया करके बनाया जाएगा। इन सबकी ग्लिसरीन के साथ अभिक्रिया होगी और फिर क्या बनेगा, ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन बनेगा।
अब क्या होता है कि <laughs> ये तो वही वाली बात आ गई कि मैम ये तो रिएक्शंस पढ़नी पड़ रही है, पढ़नी पड़ेगी भाई, कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है, है ना। अगर कोई दूसरा ऑप्शन होता तो मैम वो भी लेकर आ जाती, लेकिन जहां पर पढ़ाई ही लिखी है। अच्छा, तुम लोगों ने एक चीज और नोटिस करी होगी कि मैं कभी ट्रिक्स इतनी नहीं बताती हूँ, मतलब जहां जरूरी है वहां बताती हूँ। जैसे बायोलॉजी में कई जगह मैंने ट्रिक्स बताई थी, लेकिन मैं हर जगह नहीं बताती हूँ। अब इनकी क्या ही ट्रिक हो सकती है, मतलब मैं ऐसा नहीं कर सकती हूँ कि मैं टाइम वेस्ट करूँ, मेरे साथ ये सिंपल सा फंडा है ही नहीं। मेरा ऐसा है कि मैं आई हूँ तो मैं अपना अगर 45 मिनट का भी सेशन है मेरा, है ना, क्योंकि आपके ऑनलाइन क्लास में 45 मिनट्स आपके ऑफलाइन के लगभग डेढ़ घंटे के बराबर होता है, ये मैं आपको बता दूं। यहाँ आप जो चीज़ 45 मिनट्स में पढ़ रहे हो, 50 मिनट्स में पढ़ रहे हो, वो आपके ऑफलाइन में डेढ़ से दो घंटे के बराबर है। That means मैं आपका बहुत कुछ यहाँ पर कवर करा रही हूँ। तो मेरा सिंपल सा फंडा है कि मैं ट्रिक का यूज करके समय वेस्ट ना करूँ, क्योंकि ट्रिक में एक सिंपल सी लाइन से आप कितना ही याद कर लोगे, आपको वो सिंपल सी लाइन याद करने में डिफिकल्टीज होंगी और हर चीज की ट्रिक नहीं होती है। Chemistry में तो नहीं होती है, Chemistry में हर चीज की ट्रिक नहीं ही होती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आते हैं, उसके बाद आरडीएक्स के बारे में जानते हैं। सो आरडीएक्स विस्फोटक होता है, बिल्कुल होता है, ये तो तुमने नाम सुना ही होगा। और इसका पूरा नाम रिसर्च एंड डेवलप्ड एक्सप्लोजिव होता है। क्या होता है? रिसर्च एंड डेवलप्ड एक्सप्लोजिव होता है। इसका रासायनिक नाम साइक्लो ट्राईमिथाइलिन ट्राई नाइट्रो नाइट्रोमाइन होता है, यानी कि हमने इसका रासायनिक नाम भी देखा। अच्छा, ऐसा कोई रासायनिक नाम मैंने अभी तो आपको नहीं बताया, लेकिन इसी में क्यों बताया? क्योंकि आरडीएक्स का रासायनिक नाम यानी इसका जो केमिकल नेम होता है, सो यस ये पूछा जा सकता है। तो हमने सबसे पहले क्या जाना कि आरडीएक्स क्या होता है, एक तरीके का एक्सप्लोजिव होता है, यानी कि एक विस्फोटक होता है। फिर हमने जाना कि इसका पूरा नाम क्या है, रिसर्च एंड डेवलप्ड एक्सप्लोजिव होता है। फिर हमने जाना कि इसका रासायनिक नाम क्या होता है, तो वो साइक्लोट्राइमिथाइलिन, और इसे हम ट्राई नाइट्रोमाइन के नाम से जानते हैं। सो यस, इतना ही प्यारा सा ये नाम है और इतने ही प्यारे से नाम को हमें पढ़ना है, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं हम अपने फटाफट से आगे और हम जानते हैं इसे प्लास्टिक विस्फोटक भी कहा जाता है। आरडीएक्स को क्या कहते हैं? प्लास्टिक विस्फोटक भी कहते हैं। इस विस्फोटक को यूएसए में, कहां पर भाई? यूएसए में, है ना, यूएसए का नाम तो सुना ही होगा आप सभी ने। इसको यूएसए में साइक्लोनाइट, जर्मनी में हेक्सोजन तथा इटली में टी फोर के नाम से जाना जाता है। ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है। जहां पर हम इंडिया में, भारत में इसे आरडीएक्स के नाम से जानते हैं, यूएसए में इसे अलग नाम से जाना जाता है, इटली में इसे अलग नाम से जाना जाता है और जर्मनी में अलग नाम से जाना जाता है। कहाँ इसे किस किस नाम से जाना जाता है? तो यूएसए में इसे साइक्लोनाइट के नाम से जानते हैं भाई, जर्मनी में इसे हेक्सोजन के नाम से जानते हैं और इटली में इसे टी फोर के नाम से जाना जाता है। आरडीएक्स में तापमान एवं आग की गति को बढ़ाने के लिए एल्यूमिनियम चूर्ण को मिलाया जाता है। किस चूर्ण को मिलाया जाता है? एल्यूमिनियम चूर्ण को मिलाया जाता है।
आरडीएस आरडीएक्स विस्फोटक की जो ऊष्मा होती है वो 1510 किलो कैलोरी प्रति किलोग्राम होती है। वैसे आपको इसकी ऊष्मा वगैरह ऐसे इतना ध्यान नहीं रखना है, पर हाँ ऊपर की ये चीजें थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है। आरडीएक्स तो इंपॉर्टेंट है भाई, इसे ना छोड़ देना तुम, इसे बिल्कुल मत छोड़ देना, ठीक है। इसके पहले वाला जो हमने ये सब चीजें पढ़ी थी, हाँ ये थोड़ी थोड़ी इंपॉर्टेंट थी, मैं आपको बीच बीच में बताते चलूंगी कि कौन सी चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन सी कम। अब ये मत कहना कि मैम एक काम करिए ना, जो इंपॉर्टेंट है हमें वही पढ़ाइए। भाई देखो ये जो एग्जाम करवाते हैं वो मेरे दोस्त थोड़ी होते हैं, एसएससी वाले हो गए, व्यापम वाले हो गए, या जहां जिस भी स्टेट के आप एग्जाम दे रहे हो, किसी भी टीचर के, हम में से किसी टीचर के दोस्त नहीं है ये। तो बात यह आती है कि हमारा काम ये है कि जो इम्पोर्टेंट है हम उसको बताएं कि बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन जो इम्पोर्टेंट नहीं है हम ये भी बताएं कि इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी क्वेश्चन में देखने को मिल सकता है। आप कोई टेस्ट पेपर सॉल्व करोगे उसमें मिल जाएगा, आप कोई ऑनलाइन टेस्ट दोगे उसमें मिल जाएगा, मे भी कभी ना कभी ये रिपीट होकर आ जाए कहीं ना कहीं से, समझ रहे हो? तो that's why हमें कुछ भी नहीं छोड़ना है, हम हर एक चीज पढ़ेंगे। तो हमने जाना इसके बारे में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम अब बात आती है कि आरडीएक्स की खोज किसने करी, तो इसकी खोज है ना 1899 ईस्वी में जर्मनी के हेंस हेनिंग ने शुद्ध सफेद दानेदार पाउडर के रूप में किया था। सबसे पहले ईयर क्या है, 1899 है, है ना। जर्मनी के हेंस हेनिंग ने शुद्ध सफेद दानेदार पाउडर के रूप में इसका यूज किया था, प्रयोग किया था। इसका उपयोग द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान इसे स्थिर यौगिक के रूप में परिवर्तित किए जाने के बाद प्रारंभ हुआ। लो भाई, विस्फोटक आरडीएक्स का यूज सेकेंड वर्ल्ड वॉर में भी हुआ था, द्वितीय विश्व युद्ध में भी हुआ था, है ना। उसके बाद इसका जो प्रयोग था, इसके दौरान स्थिर यौगिक के रूप में परिवर्तित किए जाने के बाद इस, इसको प्रारंभ किया गया। तो हमने जाना कि खोज किसने की थी, मतलब कब की गई थी भाई, 1899 में की थी। जर्मनी के हेंस हेनिंग नाम के एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने शुद्ध सफेद दानेदार पाउडर में इसका यूज किया था, मतलब इसकी खोज की थी। अब आते हैं बारूद की तरफ। गन पाउडर का नाम तो आपने सुना ही होगा, है ना, गन पाउडर का नाम तो बिल्कुल सुना होगा भाई, बारूद का नाम तो सुना ही होगा। इसकी खोज रोजर बैंकन ने किया था और इसे बनाने में पोटेशियम नाइट्रेट का यूज किया जाता है। ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे बिल्कुल पूछा जाता है कि भाई ये जो गन पाउडर होता है इसमें किसका यूज किया जाता है इसे बनाने में, तो पोटेशियम नाइट्रेट का यूज किया जाता है। इसका प्रथम अभिलेखित प्रयोग तेरह सौ छियासी, छियालीस, छियासी नहीं है वो छियालीस है, छियासी एट्टी सिक्स होता है। इस तरीके की हिंदी में आप लोगों को भी कंफ्यूजन होती होगी, वैसे मुझे नहीं होती है, मुझे कहाँ होती है वो thirty nine, forty nine, sixty nine, इस जगह थोड़ी थोड़ी सी होती है, बाकी तो अपन हिंदी इंग्लिश दोनों में काम चला लेते हैं। तो इसका प्रथम अभिलेखित प्रयोग 1346 ईस्वी में अंग्रेजों द्वारा यूनान के युद्ध में किया गया था। कहाँ के युद्ध में किया गया था? यूनान के युद्ध में किया गया था। क्या मेरी बात समझ में आई? तो हमने गन पाउडर, बारूद को भी देख लिया है ना। अब बात आती है साबुन को पढ़ने की। हम डेली डेली वे रोजमर्रा की जिंदगी में ही तो देख रहे हैं Chemistry को, रसायन को, तो इसलिए हम हर एक चीज देख रहे हैं। अब ये मत कहना कि मैम रोजमर्रा की जिंदगी में आरडीएक्स कहाँ से आ गया, गन पाउडर कहाँ से आ गई, नाम तो सुना होगा ना तुमने, अरे अपने आसपास ये नाम तो सुना ही होगा कि आरडीएक्स जैसा कुछ होता है। हाँ, इन सब का नाम नहीं सुना होगा, इन सब मतलब इन सब का नहीं सुना होगा, पर बेसिकली मैं आपको विस्फोटक के बारे में बता रही हूँ, एक्सप्लोजिव के बारे में बता रही हूँ कि एक्सप्लोजिव जो होते हैं वो भी कई तरीके के होते हैं, कितने कितने तरीके के होते हैं वो हमने डिस्कस कर लिया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आते हैं। अब हम साबुन, सोप की तरफ आते हैं। तो क्या आप सभी तैयार हैं साबुन सोप को पढ़ने के लिए? हाँ चलिए भाई, तो अगर आप सभी तैयार हैं तो हम जल्दी से पढ़ते हैं सोप को। सभी साधारण साबुन उच्च वसीय अम्लों जैसे किस किस के बने होते हैं, तो ध्यान से सुनिएगा। ये जितने भी उच्च वसीय अम्ल होते हैं जैसे कि सिट्रिक, पॉल्मिटिक, ओलिक अम्ल के सोडियम पोटेशियम लवणों के मिश्रण से होते हैं और साबुन बनाने की क्रिया को साबुनीकरण कहते हैं। हाँ, ये कई बार ऐसा होता है कि ये साबुनीकरण वर्ड आ जाता है, फिर हम कहते हैं भाई क्या है ये साबुनीकरण, ये कहलाता क्या है? तो जो साबुनीकरण होता है ये क्या कहलाता है, तो हमने देखा साबुन बनाने की प्रक्रिया को ही साबुनीकरण कहते हैं। लेकिन मैम ये जो सोप यानी कि साबुन होता है ये किन किन चीजों से बनता है? तो हमने देखा कि सभी साधारण साबुन जो होते हैं वो उच्च वसीय अम्ल होते हैं। जैसे कौन कौन से, तो एक सिट्रिक होता है, पॉल्मिटिक होता है, ओलिक अम्ल होता है, सोडियम और पोटेशियम लवणों के मिश्रण से भी ये बनता है। सोडियम है ना, सोडियम हो गया है ना, और पोटेशियम, इन दोनों के मिश्रण से यानी कि ये क्या बनाएगा, एक कंपाउंड यानी कि यौगिक बनाएगा, और उन सब के मिश्रण से ही क्या बनता है, तो फिर सोप यानी साबुन बनता है। आपने देखा होगा मार्केट में भाई साबुन भी तरह तरह के आते हैं, कुछ बहुत महंगे आते हैं, कुछ सस्ते आते हैं, कुछ बहुत सस्ते आते हैं, कुछ और भी सस्ते आते हैं। और साबुन में भी कई तरीके की समस्याएं आती हैं, कुछ अगर हम ऐसा वैसा साबुन यूज कर ले तो भाई पिंपल्स हो जाते हैं, है ना, पिंपल्स होता है, इन्फेक्शंस हो जाते हैं, बिल्कुल होता है स्किन वगैरह में। तो मेरे ख्याल से सोप का यूज नहीं ही करना चाहिए, जो करते हैं अच्छी बात है, वॉइस तो कर लेते हैं, वो तो सब यूज कर लेते हैं, है ना, लेकिन क्या होता है हमारे स्किन पे इफेक्ट होता है किसी चीज में। जैसे अब तुम तुमसे कोई बोले कि कपड़े धोने वाला साबुन है उसको फेस पे यूज करो, फिर तुम कहोगे यार पागल है क्या, क्या बोल रही है। तो ऐसे ही वो जो नॉर्मल सोप भी होता है ना, एक्चुअली में फेस पे हम उसे ज्यादा रब नहीं कर सकते हैं, फेस के लिए वो ऐसा नहीं होता है, फेस के लिए कई तरीके के फेस वॉश ही आते हैं। अब जो फेस पे साबुन यूज करते हैं, एक समय के बाद ना आपको आपके स्किन में चेंजेस मिलने लगेंगे, मिलेंगे आपको चेंजेस। अभी तो आपको कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी, लेकिन यस एक समय के बाद आपको कई सारे चेंजेस आपके स्किन पे मिलेंगे। मे बी ऐसा हो सकता है कि आपकी जो स्किन है, मे बी ऐसा हो सकता है कि आपकी जो स्किन है आ, वो ड्राई होने लगे, सूखने लगे, या सफ़ेद सफ़ेद से आपको स्किन में ड्राई स्किन, डेड स्किन जो है वो निकलने लगती है, है ना। तो ऐसे बहुत सारी चीजें हैं जो हमें हमारे स्किन में देखने को मिलती है, ठीक है। चलिए, तो हमने क्या देखा, साबुनीकरण की प्रक्रिया क्या होती है भाई, ये तो मैम ने आपको बहुत ही अच्छे से बता दिया। अब आते हैं वे साबुन जो उच्च वसीय अम्लों के सोडियम लवण होते हैं, है ना, जो कड़े साबुन कहलाते हैं। हमने क्या देखा कि वे साबुन जो उच्च वसीय अम्लों के सोडियम लवण यानी कि कास्टिक सोडा होते हैं, उसी को बेटा हम क्या कहते हैं, तो ये कड़े साबुन कहलाते हैं। इनका उपयोग कपड़ा धोने में किया जाता है। कहाँ किया जाता है, तो इनका जो उपयोग है वो कपड़ा धोने में किया जाता है। अब वे साबुन जो उच्च वसीय अम्लों के, क्योंकि कपड़ा धोने के साबुन अलग होते हैं, हम अपने कपड़े धोने के साबुन को नॉर्मल साबुन से मिक्सअप करके यूज नहीं कर सकते हैं। नॉर्मल साबुन का यूज बॉडी में किया जाता है और कपड़ा धोने के साबुन का यूज कपड़ा धोने में किया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आते हैं अब हम वे साबुन जो उच्च वसीय अम्लों के पोटेशियम लवण जैसे कास्टिक पोटाश होते हैं, वे मुलायम साबुन कहलाते हैं। इनका उपयोग स्नान करने में किया जाता है। कहाँ किया जाता है? स्नान करने में। अभी हमने देखा साबुन, साबुनीकरण क्या होता है, फिर हमने जाना कि भाई कोई हार्ड सोप भी होता है। हमने जाना कि साबुन कैसे होते हैं, कड़े साबुन हार्ड सोप भी होते हैं। हार्ड सोप का यूज हम बॉडी में नहीं कर सकते, पर मैंने देखा है कुछ लोग करते हैं। अभी मैं रिसेंटली नर्मदा नदी गई थी होशंगाबाद, है ना, तो वहां पे मैंने देखा था कि कुछ लोग थे वो अपने हेयर वॉश कर रहे थे ये वाले साबुन से, है ना, कपड़े धोने वाले साबुन से, आपके बाल खराब। और मैंने एक्चुअल में उनके हेयर्स देखे, आ, कुछ फीमेल्स थी, मैंने एक्चुअल में उनके हेयर्स देखे, वो पूरे तरीके से डेड हो चुके थे, मतलब खराब हो चुके थे। मैंने आपको बोला ना, जैसे अगर कोई शैम्पू बना है, कंडीशनर बना है, कोई फेस के लिए क्रीम बनी है, मैं आपसे नहीं कह रही हूँ कि आप लाखों का हजारों का सामान खरीदो, मैं नॉर्मल बोल रही हूँ कि एक आम व्यक्ति आसानी से खरीद सकता है, मैं उन्हीं को लेकर बात कर रही हूँ। तो अगर हम ऐसा कुछ यूज करते हैं ना, तो वो बॉडी पे डेफिनेटली असर करेगा यार, बाल खराब कर देगा, स्किन खराब कर देगा। और स्किन कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, चाहे वो लड़का हो चाहे वो लड़की हो, मैं तो दोनों को इक्वली इंपॉर्टेंस देती हूँ भाई, लड़के भी बराबर है लड़की भी बराबर है। ऐसा नहीं है कि लड़की है तो उसी को ही सुंदर दिखना है, क्यों दिखना है भाई, लड़कों को भी तो स्मार्ट दिखना बनता है ना। तो अगर हम देखें तो हाँ, मैंने वहां देखा था उनके हेयर्स मतलब इतने ज्यादा हार्ड हो गए थे, उसका नाम ही कड़ा साबुन है, उसको हम सर पे लगाएंगे, बाल पे लगाएंगे तो बाल भी तुम्हारे हार्ड यानी कि कड़क हो जाएंगे, और हमारे बाल सॉफ्ट होने चाहिए।
स्मूथ होने चाहिए। और बालों की टेक केयर भी करनी पड़ती है हमको, है ना। प्रॉपर टाइम पे कॉम्ब किया करो, नहाया करो, प्रॉपर टाइम पे शैम्पू किया करो, तो आपको कभी भी डेंड्रफ नहीं होगा, ईचिंग नहीं होगा, हेयर फॉल नहीं होंगे। कई बार गंदगी के कारण भी ये चीज़ होती है। और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपका खान पान ठीक नहीं है, उससे ठीक करो, उसका भी आपके हेयर से कनेक्शन होता है। क्यों नहीं होता है कनेक्शन? आपके बॉडी में कैल्शियम की कमी होगी तो बिल्कुल होगा, हालांकि कैल्शियम का नहीं बोलना चाहिए। अगर आपकी बॉडी में केराटिन की कमी होगी, केराटिन प्रोटीन ही नहीं पहुंच पा रहा होगा, तो आपके नेल्स और हेयर्स दोनों सफर करेंगे। तो कई सारे विटामिन्स भी हैं जिनका हमारे हेयर से सीधा कनेक्शन होता है, सो इसलिए हमें अपने खान पान का बहुत ध्यान रखना पड़ता है। जैसे हीरो हीरोइन योगा क्लासेस जाते हैं, पता नहीं क्या क्या करते हैं वो लोग भाई, तरह तरह के ट्रीटमेंट्स लेते हैं, उनके हेयर के ट्रीटमेंट, उनके हेयर्स देखना अलग ही दिखते हैं, उनका फेस अलग ही ग्लो करता है। क्यों? क्योंकि वो खान पान का भी ध्यान रखते हैं, है ना। खैर ये तो हो गई भाई ज्ञान की बात। आगे आते हैं तो हमने क्या देखा, वे साबुन, अच्छा कड़े साबुन हो गए और मुलायम साबुन हो गए, स्नान करने में इन्हीं का यूज किया जाता है। चलिए, और किससे मिलकर बने वो भी हमने देख लिया। अब स्पेशली हम डिटर्जेंट की ही बात करते हैं। डिटर्जेंट को हम जानते हैं, इसमें लंबी श्रृंखला का हाइड्रोकार्बन एवं श्रृंखला के अंत में एक ध्रुवीय समूह, परंतु ये साबुन से इस मामले में उत्तम है कि यहाँ पर आपने देखा होगा ये calcium plus two, magnesium plus two, iron plus two, ion के साथ अघुलनशील लवण नहीं प्रदान करता है। ये आयंस होते हैं, आयंस आपको पता है धनायन ऋणायन होते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव होते हैं। कब पॉजिटिव कब नेगेटिव होते हैं वो तो आपको अच्छे से पता ही है। इनके उदाहरण के लिए सोडियम अल्कोहल सल्फोनेट आएगा, सोडियम एल्काइल बेंजीन सल्फोनेट आते हैं। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स है डिटर्जेंट्स के, मतलब ये बेसिकली इनके मिक्सअप से बनते हैं। डिटर्जेंट एवं एंजाइम मिला हुआ पदार्थ बहुत ही साफ धुलाई करता है। हाँ, डिटर्जेंट का यूज करने से जो धुलाई होती है वो कैसी होती है, काफी ज्यादा अच्छे तरीके से होती है। इस प्रकार की धुलाई को माइक्रो सिस्टम धुलाई कहते हैं। पानी में साबुन और डिटर्जेंट की मैल दूर करने की क्रिया मिशेल के निर्माण के द्वारा होती है। किसके द्वारा होती है? मिशेल के निर्माण के द्वारा होती है। डिटर्जेंट का यूज करने से हमारे कपड़े आसानी से और अच्छी तरीके से धुल जाते हैं। डिटर्जेंट का यूज करने से टाइल्स को भी आसानी से घिसा जा सकता है, चाहे किचन की टाइल्स हो चाहे रूम की टाइल्स हो, है ना। तो डस्ट डस्टिंग तो नहीं बोलेंगे, लेकिन हाँ कभी कभी वाली जो हम सफाई करते हैं, आपने देखा होगा जैसे किचन की टाइल्स होती हैं, अब किचन की टाइल्स होती हैं तो उसे हम वहां पे अगर खाना बनता है तो थोड़ा सा वो चिकनापन आ ही जाता है, तो हमें उसे साफ करना है, डिटर्जेंट से उसे साफ कर सकते हैं, वो हो जाता है साफ। तो कपड़ा धोने में, साफ सफाई में, इस तरीके से चीजों को घिसने में इसका यूज करने से धुलाई सफाई अच्छे से हो जाती है, ठीक है। चाहे कपड़ों की धुलाई करो चाहे किसी सामान की करो, सब हो जाती है। कुछ लोग तो अपना सामान भी पोंछते हैं, लैपटॉप वगैरह की धुलाई मत कर देना, है ना। गोपी बहू मन बन जाना कि गोपू बहू ने जो किया था हम भी वही करेंगे। खैर मजाक कर रही हूँ। नेक्स्ट आते हैं कांच यानी ग्लास की तरफ। साधारण कांच यानी साधारण कांच सिलिका SiO2 इसका फॉर्मूला होता है। सोडियम सिलिकेट सिलिकेट आपके सामने लिखा है Na2SiO थ्री होता है। और कैल्शियम, कैल्शियम यहाँ पर लिखा है तो ये कैल्शियम में बेसिकली सिलिकेट का ठोस विलयन मिश्रण होता है। ये क्या होता है, इसका ठोस विलयन। देखो अगर इन सब चीजों का मिक्सअप हो रहा है तो ये मिश्रण तो होगा, क्योंकि मैम ने आपको क्या बताया था कि कोई भी चीज मिश्रण कब होती है, जब वो दो अलग अलग क्या मिल से पदार्थ से उसे मिलकर बनी हो, इक्वल पार्टिकल से मिलकर बनती तो वो प्योर सब्सटेंस होती। कांच के निर्माण में कच्चे माल के रूप में रेत हो गया, सोडा एवं क्वार्ट्ज का यूज किया जाता है। कांच अक्रिस्टलीय ठोस के रूप में एक अति शीतित द्रव है, इसलिए कांच की क्रिस्टलीय संरचना कुछ भी नहीं होती है और उसका कोई निश्चित गलनांक भी नहीं होता है, ना ही इसकी कोई निश्चित संरचना होती है और ना ही इसका कोई गलनांक होता है। ठीक है, चलिए ध्यान से सुनिएगा। कांच का कोई निश्चित रासायनिक सूत्र भी नहीं होता है क्योंकि कांच मिश्रण है, यौगिक नहीं है। हाँ जी, अगर ये कंपाउंड यानी यौगिक होता ना, जैसे कि ये क्या है, यौगिक है, ये यौगिक है, ये यौगिक है, क्यों? क्योंकि ये क्या मिलकर बने, अलग अलग एलिमेंट से मिलकर बने हैं। तो ये एलिमेंट नहीं है, ये एक मिश्रण होता है, ये एक मिक्सअप होता है, है ना। तो हमने देखा साधारण कांच का जो औसत संगठन होता है, अब हम क्या बोल रहे हैं कि ये मिश्रण है, लेकिन किन किन चीजों का मिश्रण है, तो इतनी सारी चीजों का मिश्रण होता है जिसका फॉर्मूला यहाँ पर लिखा है। ये कांच का फॉर्मूला नहीं है, उसके मिश्रण के बारे में बताया कि इन इन चीजों का मिश्रण होता है, है ना। चलिए, तो हमने कांच की कहानी को भी जान लिया और कांच का यूज कहाँ कहाँ होता है तो आपको बहुत अच्छे से पता है। मिरर्स में तो हम इसका यूज करते ही हैं, बाकी हमारे घर में सा सजावट में भी इसका यूज किया जाता है, है ना। और मकानों में भी इसका मिरर्स के फॉर्म में यूज करते हैं, दर्पण के फॉर्म में यूज करते हैं, मतलब बहुत सारी जगह इसका यूज होता है। तो कांच तो घर में सुंदरता को बढ़ाने के लिए एक बहुत ही अच्छी चीज भी मानी जाती है और आजकल बिना कांच के तो काम ही नहीं चलता है। तो कुछ लोग तैयार होने के लिए, मेकअप करने के लिए छोटे वाले कांच का भी यूज करते हैं, मिरर का यूज करते हैं, ऐसा होता है, है ना। रिलेट तो कर ही पा रहे होगे, बॉयज भी करते ही हैं क्योंकि हालांकि आजकल तो फोन आ गए हैं तो अधिकतर लोग फोन का यूज कर लेते हैं, है ना। आजकल तो भाई फोन आ गए हैं तो सब फोन का यूज भी करते हैं। रेशेदार कांच का प्रयोग बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने में किया जाता है। लो भाई, रेशेदार कांच भी होते हैं क्या? जी हाँ, बिल्कुल होते हैं, बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने में यूज करते हैं। कांच की वस्तुओं को बनाने के बाद कांच का अनिलीकरण विशेष प्रकार की भट्टियों में धीरे धीरे ठंडा करते हैं। इस क्रिया को कांच का अनिलीकरण कहते हैं। क्या कहते हैं? कांच का अनिलीकरण कहते हैं। अब कांच के रंग पे बात करते हैं। कांच के में रंग देने के लिए अल्प मात्रा में धातुओं के यौगिक रंगीन मिलाए जाते हैं। धात्विक यौगिक का चुनाव वांछित रंग पर निर्भर करता है, चुने गए रंग पर निर्भर करता है। फोटोक्रोमिक कांच सिल्वर ब्रोमाइड की उपस्थिति के कारण धूप में स्वतः काला हो जाता है। ये क्वेश्चन काफी पूछा जाता है। आपने नाम सुना होगा फोटोक्रोमेटिक कांच कुछ होता है, है ना। अब ये क्या होता है, तो सिल्वर ब्रोमाइड के प्रेजेंस में, उसकी उपस्थिति में धूप में ये विशेष रूप से काला हो जाता है, है ना। चलिए नेक्स्ट आते हैं उसके बाद। अब सीमेंट पत्थर, सीमेंट के बारे में जानते हैं। सीमेंट का यूज बेसिकली कहाँ होता है, तो हमने तो भाई घरों में ही देखा है इसका यूज कि घरों में, मकानों में बनाने में इसका यूज होता है। मकान बनाने में, घर खड़ा करने में सीमेंट का यूज होता है। और सीमेंट भी कई तरीके की आती है, कुछ कच्ची सीमेंट आती है, पक्की सीमेंट आती है। कच्ची सीमेंट मतलब कुछ ऐसी सीमेंट आती है जो खराब होती है। भाई देखो यहाँ पर कॉस्ट का आ जाता है, क्योंकि अगर आप सोचोगे कि अगर आपको अच्छी सीमेंट खरीदनी है तो ऑब्वियस सी बात है पैसे ज्यादा देने पड़ेंगे, और अगर आपको कम पैसे वाली खरीदनी है तो उस हिसाब से सीमेंट मिलती है। ईंट भी ऐसे ही आती है, देखना अगर एक महंगी ईंट लेने जाओगे ना तो वो प्रॉपर आपको अरेंज मिलेगी, सही दिखेगी, लेकिन वहीं अगर आप कौन सी ईंट लेने जाओगे थोड़े कम पैसों वाली तो डिफरेंस आपको ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगा। तो पत्थर या खड़िया को मृत्तिका यानी कि जो लाल मिट्टी होती है या शेल के साथ अत्यधिक गर्म होने से प्राप्त होने वाले पदार्थ को ही क्या कहते हैं, सीमेंट। सीमेंट किससे प्राप्त होता है, तो पत्थर या खड़िया को मृत्तिका यानी लाल मिट्टी और जो शेल होती हैं उसके साथ बहुत अत्यधिक ज्यादा टेम्परेचर पर गर्म करने से जो प्राप्त होता है उसी को हम सीमेंट कहते हैं। इसमें कैल्शियम के एल्यूमिनेटो और सिलिकेटो का मिश्रण होता है। सो सीमेंट की अगर हम बात करें, ये काफी ज्यादा क्वेश्चन आता है कि एक यौगिक है या ये एक मिश्रण है, तो ये कोई कंपाउंड नहीं होता है, बल्कि यस ये भी एक मिश्रण होता है। किन किन चीजों का होता है, तो ये कैल्शियम के एल्यूमिनेटो और सिलिकेटो का मिश्रण होता है। सीमेंट उत्पाद संयंत्रों को स्टोन, मिट्टी और जिप्सम की आवश्यकता होती है। सीमेंट प्रमुख रूप से कैल्शियम सिलिकेटो और एलियम सिलिकेटो का मिश्रण है, जिसमें जल के साथ मिश्रित करने पर जमने का गुण होता है। अब जैसे ही हम पानी उसमें डालेंगे, मतलब ये एक ऐसी क्वालिटी, पहले पाउडर फॉर्म में होता है सीमेंट, और जैसे ही उसमें पानी डालते हैं तो वो जम जाता है, और उसमें पानी डाल के वो तुरंत ही नहीं, अगर थोड़ी देर के लिए छोड़ दोगे तो वो जम ही जाएगा फिर। तभी तो उसमें पानी डाल के फटाफट जो है घर में अगर काम चल रहा होता है तो फटाफट उसका यूज किया जाता है। ज्यादा मात्रा में, कम मात्रा में तो अब इतना तो मेरे को नहीं पता क्योंकि मैं ये काम नहीं करती हूँ, पर यस अगर आप पानी डाल के उसको छोड़ दोगे थोड़ी देर के लिए तो वो जम जाएगा। और फिर ऐसा भी नहीं होगा कि तुम वापस से पानी डालो और फिर तुम वापस से उसको पहले जैसा कर पाओ, फिर वो ऐसा नहीं होगा। अगर ऐसा होता तो घरों के मकान तोड़ फोड़ करके सीमेंट नहीं निकाल लेते, उससे वापस उस सीमेंट का यूज कर लेते, बट वो पॉसिबल नहीं हो पाता है। हमने क्या देखा, जल के साथ मिश्रित करने पर सीमेंट का जमना उसमें उपस्थित कैल्शियम सिलिकेटो और एल्यूमिनियम सिलिकेटो के जल योजन के कारण होता है, है ना। चलिए, तो सीमेंट पत्थर की भी कहानी होती है खत्म, लेकिन कुछ चीजें थोड़ी सी और जानते हैं। सीमेंट में दो से पांच परसेंट तक जिप्सम मिलाने का उद्देश्य, भाई फॉर्मूले जरूर याद कर लेना, है ना, ये केमिकल फॉर्मूले होते हैं और याद करने ही पड़ेंगे। मतलब कोई सेकंड ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन तो आपके पास है ही नहीं कि आप बोलो कि अरे मैम जाने दे क्या इसको, नहीं, आपको ये याद करने पड़ेंगे। तो सीमेंट में दो से पांच परसेंट तक जिप्सम मिलाने का उद्देश्य सीमेंट के प्रारंभिक जमाव को धीमा करना है। सीमेंट के धीमे जमाव से उसका अत्यधिक दृढ़ीकरण होता है।
अब एक नोट सुनिएगा, सन 1824 ईस्वी में एक ब्रिटिश इंजीनियर जोसेफ एस्पिडिन ने चूना पत्थर तथा चिकनी मिट्टी से जोड़ने वाला ऐसा नया पदार्थ बनाया जो अधिक शक्तिशाली और जलरोधी था। उसने उसे पोर्टलैंड सीमेंट कहा क्योंकि यह रंग में पोर्टलैंड के चूना पत्थर जैसा ही था। कैसा था? पोर्टलैंड के चूना पत्थर जैसा ही था। ठीक है, चलिए अब आते हैं भाई उर्वरक की तरफ, फर्टिलाइजर की तरफ आते हैं। डेली यूज में Chemistry पढ़ रहे हैं ना, तो डेली यूज की Chemistry में ये सारी चीजें पढ़नी होती हैं। अब आपके माइंड में आ गया, अब डेली यूज की Chemistry में हम खाना पीना डिस्कस नहीं कर सकते, वो हम ऑलरेडी बायो में कर चुके हैं। क्या खाने से क्या मिलता है, बॉडी में कहाँ कहाँ जाता है, कैसे डाइजेशन होता है, कभी नहीं हो पाता तो क्या होता है, मतलब अनगिनत चीजें इस पर आ जाती हैं, तो जो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। ठीक है, चलिए तो अब हम बढ़ते हैं फटाफट से आगे, उर्वरक के बारे में जानते हैं। सबसे पहली चीज तो फर्टिलाइजेशन उर्वरक होता क्या है, तो विभिन्न पदार्थों में बाहर से मिलाए जाने वाले वे रासायनिक पदार्थ जो बनाते हैं में ये सहायक होते हैं। जो क्या बनाते हैं भाई, तो हमने क्या देखा, जो खाद बनता है, जो खाद्य बनाते हैं में क्या होते हैं, सहायक होते हैं, विभिन्न उर्वरक कहलाते हैं। अब विभिन्न उर्वरक में कौन कौन से उर्वरक आते हैं, तो उर्वरक में भी कई सारे उर्वरक पाए जाते हैं। सबसे पहले तो जो खाद्य पदार्थ बनाए जाते हैं, जो खाद्य पदार्थ होते हैं उनमें इसको, इसको अलग से मिलाया जाता है, उर्वरकों को मिलाया जाता है। ये एक तरीके से खाद्य पदार्थ का ही काम करते हैं, या किसी भी पदार्थ का हम बोल सकते हैं, उसमें उर्वरक को मिलाने से खेती किसानी में बेसिकली इसका यूज किया जाता है, है ना। जैसे मिट्टी में इसका यूज किया जाता है। देखिए, जैसे मान लीजिए कि कोई मिट्टी है और वो मिट्टी में किसी चीज की, किसी उर्वरक की कमी है, फर्टिलाइजर की कमी है, क्योंकि जो मिट्टी होती है, है ना, जैसे कि अब सुनो, अब अच्छे से पूरी कहानी ही सुन लेते हैं हम। ये है किसी भी प्लांट की जड़, ये जड़ नहीं थी वैसे, ये है जड़। हमने क्या देखा भाई, तो हमने देखा ऐसा, फिर हमने क्या देखा, फिर हमने देखा ऐसा, ठीक है। फिर हमने क्या देखा, तो हमने क्या देखा, अरे यार ये प्लांट थोड़ी है, आप लोग को तो पता ही है, फिर मैं प्लांट कितना सुंदर सा बनाती हूँ। हाँ, तो कुछ ऐसा ही बनता है प्लांट। अब सुने, वैसे इससे ऊपर वाले हिस्से की क्या आवश्यकता है नहीं, तो इसको मैं इसलिए ऐसा ही छोड़ रही हूँ। अभी हमें आवश्यकता नीचे वाले हिस्से की है। भाई देखो, किसी भी प्लांट को अगर ग्रो करवाना होता है, किसी भी प्लांट को अगर हम ग्रो करवाना चाहते हैं, है ना, किसी भी प्लांट को अगर हम क्या कराना चाहते हैं, ग्लो करवाना चाहते हैं, तो उसके लिए सब ग्रो करवाना चाहते हैं, सॉरी ग्लो नहीं, तो इसके इस हिस्से में ना कुछ चीजों का होना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। मतलब कुछ ऐसे उर्वरक होते हैं जिनका होना आवश्यक होता है। अब मान लो क्या होता है कि जब किसान खेती करता है, खेती किसानी करता है, मान लो उसने एक प्रॉपर लैंड लिया और उस लैंड पे उसने काम करना शुरू किया और कुछ समय के बाद फसल उगी और जब उसने इसकी कटाई करी होगी, मतलब एक्स वाई जेड कोई भी जो भी उसने उगाया हो, जब उसने किया होगा तो ये हिस्सा भी तो लेके गया होगा। अब आप बताओ जो एनपीके इसके पास था, मतलब जो उर्वरक इसके पास थे वो तो चले गए, अब नीचे की मिट्टी ऊपर वापस से लेकर आई जाएगी और उस पर वापस से बीज बोए जाएंगे और ताकि जो है वापस से ये प्रोसेस हो सके या दूसरी किसी चीज की खेती हो सके। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि जो एनपीके इसके पास होगा वो उसके पास तो नहीं होगा, फिर वो कहाँ से मिलेगा? तो फिर वापस से खुदाई करके नीचे की मिट्टी को ऊपर, ऊपर के नीचे करके, और मान लो कि अगर उसमें किसी चीज की कमी है तो हमारे जो किसान होते हैं वो उर्वरकों का प्रयोग अलग से करते हैं। फिर मान लो कि अगर उनको समझ में आ जाता है, किसानों को नॉलेज होता है, जैसे हमें हमारे स्ट्रीम का, हमारे सब्जेक्ट का नॉलेज है, आपको आपकी चीज़ों का नॉलेज है, वैसे किसानों को भी समझ में आ जाता है कि यार इस मिट्टी में किसी न किसी चीज़ की कमी है, तो वो वहां पर हम किसका यूज करते हैं, उर्वरक यानी फर्टिलाइजेशन का फर्टिलाइजेशन का यूज करते हैं। तो विभिन्न पदार्थों में बाहर से मिलाए जाने वाले रासायनिक पदार्थ जो खाद्य बनाते हैं में सहायक होते हैं, उन्हीं को हम उर्वरक कहते हैं। इसी के साथ ध्यान से सुनिएगा, शेयरों में मुख्य रूप से स्टॉक में मौजूद तत्व पाए जाते हैं, जैसे क्रोमेटो पाया जाता है, अमोनियम सल्फेट पाया जाता है। अब क्रोमेटो में 46% क्रोमियम की मात्रा पाई जाती है। अमोनियम सल्फेट की बात करें तो इसमें नाइट्रोजन अमोनिया के साथ के रूप में उपस्थित रहते हैं। अमोनिया की मात्रा लगभग 25% होती है और यह आलू के लिए सबसे अच्छा उर्वरक होता है। अगर आलू की खेती करनी है तो उसके लिए अमोनिया सबसे अच्छा उर्वरक होता है। देखो हम अगर हम वैसे भी कृषि प्रधान देश है, भारत देश हमारे कृषि प्रधान देश है, हमारी चीजें, अधिकतर चीजें, कई सारी चीजें कृषि पर निर्भर होती हैं और किसान हमारे लिए भाई अथाह मेहनत करते हैं, मतलब उनकी तो कोई काउंटिंग ही नहीं है, मतलब वो महीनों मेहनत करते हैं तब जाके फिर वो खेती हो पाती है। सुबह शाम रात, मतलब बहुत ज्यादा एफर्ट्स लगाने पड़ते हैं। और खेती किसानी जब होती है ना, आप खुद सोचो खाने में हमारे पास कितने सारे ऑप्शंस होते हैं, वैरायटीज होती है। तो आपने नोटिस किया होगा कि जब ये इतनी सारी वैरायटीज है तो किसानों को अलग अलग जगह पर इसे बोना भी तो पड़ता होगा, मेहनत भी तो करनी पड़ती होगी। जी हाँ, तो जिस भी तरीके की अलग अलग चीजों की खेती होती है ना, उनके लिए कुछ विशेष प्रकार के उर्वरक होते हैं कि किस किस में विशेष प्रकार के उर्वरकों का यूज करने से वो तेजी से ग्रो करेगा। जैसे आलू की बात करें तो उसमें अमोनिया सल्फेट होना चाहिए, है ना, उससे वो क्या करता है, अच्छा होता है, आलू उगने में सहायता करता है। चावल में अधिक मात्रा में पानी की आवश्यकता होती है, तो जब बरसात होती है तब इसकी खेती की जाती है। गर्मी के समय में ही तरबूज, आम, ये सारी चीजें आती हैं क्योंकि तब उसका आ, खेती की जाती है, है ना। आम की खेती भी की जाती है क्या? चलिए नेक्स्ट आते हैं, अमोनिया सल्फेट का प्रयोग चूना रहित भूमि में नहीं किया जाता है, मतलब ऐसी भूमि चूना रहित जो कि ना हो।
है ना। तो चूना रहित भूमि में तो नहीं होगा, बल्कि चूना सहित भूमि में होता है। कैल्शियम नाइट्रेट के बारे में अब हम सबसे पहले जानते हैं कि ये कैल्शियम का नाइट्रेट क्या होता है। ये नाइट्रोजन का सबसे अच्छा उर्वरक होता है जो बाजार में नॉर्वेजियन सॉल्ट पीटर के नाम से भी जाना जाता है। इसका अदर नेम भी याद रख लेना, नॉर्वेजियन सॉल्ट पीटर के नाम से जाना जाता है। कैल्शियम साइनामाइड की अगर हम बात करें, इसका प्रयोग बुआई करने में पहले किया जाता है। बुआई पता ही होगा आपको, बोइंग की जो प्रोसेस होती है, है ना, सोइंग की जो प्रोसेस होती है, सॉरी। और कार्बन के साथ इसके मिश्रण को बाजार में नाइट्रोलियम के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से? नाइट्रोलियम के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट आते हैं पोटेशियम के उर्वरक के बारे में। अब आप कहेंगे मैम क्या है ये चैप्टर, कितना बड़ा चैप्टर है, थोड़ा सा और बाकी है फिर फिनिश हो जाएगा, बस थोड़ा सा और बाकी है, तो बहुत ही ध्यान से पढ़िएगा। उर्वरक को पोटेशियम के उर्वरक के में, के रूप में इसका यूज करते हैं। पोटेशियम क्लोराइड हो गया, है ना, पोटेशियम नाइट्रेट हो गया, पोटेशियम सल्फेट आदि पोटेशियम के कुछ प्रमुख उर्वरक होते हैं। ये सारे ही पोटेशियम के क्या होते हैं, उर्वरक होते हैं। फास्फोरस के यूज में भी यूज किया जा, के रूप में भी इसका यूज किया जाता है, जैसे सुपर फॉस्फेट ऑफ लाइम के रूप में इसका किया जाता है, है ना। और फॉस्फेटी धातु मल फास्फोरस के प्रमुख उर्वरक होते हैं और सुपर फॉस्फेट को हड्डियों को पीस कर बनाया जाता है। इसे हड्डियों को पीस कर बनाया जाता है, हमारी मनुष्य की हड्डियां नहीं भाई, उसके पीछे भी कहानी होती है, वरना तुम कहो कि इंसान की हड्डियों को पीस कर बनाया जाता है क्या। इसमें 16 से 20 परसेंट तक ये रहता है, पी टू ओ फाइव रहता है। अब कृत्रिम मधुकर क्या होता है, आर्टिफिशियल स्वीटनिंग एजेंट्स की अगर हम बात करें तो प्राकृतिक मधुरक मधुकरक जो होते हैं जैसे सुक्रोज ग्रहण की गई कैलोरी बढ़ाते हैं, इसलिए बहुत से लोग कृत्रिम उर्वरक सॉरी मधुकर जो है वो प्रयोग कर कर अधिक पसंद उसे करते हैं। तो कृत्रिम मधुरक क्या होता है ये भी हमने डिस्कस कर लिया। I think इतना ही अब बहुत है, है ना, इस चैप्टर में, क्योंकि chemistry in everyday life या डेली अगर हम लाइफ में बात करें सो इतनी चीजें I think enough है, जिसमें मैंने आपको क्या क्या बताया एक बार मैं छोटू सा रिवीजन करवा देती हूँ, फिर हम कर देंगे इसे फिनिश। तो हमने क्या क्या देखा है, हमने सबसे पहले विस्फोटक एक्सप्लोजिव के बारे में जाना है, है ना, और इसमें मैंने वो सारी चीजें ली है जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो डेली लाइफ की Chemistry में सबसे इंपॉर्टेंट क्या था भाई, विस्फोटक था। तरह तरह के विस्फोटक के बारे में मैंने आपको बताया, एक्सप्लेन किया कि भाई इन इन तरीके के विस्फोटक होते हैं। सोप क्या होता है, तो सोप के बारे में जाना भाई कि कुछ सोप ऐसे भी होते हैं जो हार्ड होते हैं और कुछ सोप ऐसे भी होते हैं जो सॉफ्ट सॉफ्ट होते हैं। हम नहाने में यूज करते हैं और नहाने में भी हार्ड सोप आते हैं, उसका चयन हमें खुद करना है। पता नहीं कौन, एक तो मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहती हूँ ऐसे, है ना, क्योंकि मैं ऑनलाइन पढ़ा रही हूँ। तो कुछ सोप ऐसे होते हैं जो हमारे बॉडी के लिए अच्छे नहीं होते नहाने में भी, तो उसका चयन हमें खुद करना होगा। कुछ दिन यूज करने के बाद आपको रियलाइज होगा कि मुझे ये सूट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, मेरी स्किन ड्राई तो नहीं हो रही, खराब तो नहीं हो रही।
इन सब चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, है ना। अब तुमसे ये नहीं बोल रहे कि बिल्कुल मुल्तानी मिट्टी लगा के हीरो जैसे बैठ जाओ, ये नहीं बोल रहे, लेकिन टेक केयर तो अपनी खुद के करनी पड़ेगी, वो करने तो कोई और नहीं आएगा, है ना। अभी तो शादी भी नहीं हुई होगी क्योंकि जॉब नहीं लगी है, पहले जॉब लगेगी फिर शादी होगी, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो। घर वाले तो ऐसे शादी नहीं करेंगे, किसी किसी के कर भी देते हैं, ऐसा नहीं कि नहीं करते, किसी किसी के कर भी देते हैं, लेकिन घर वालों का मानना है पहले अपने पैरों पर खड़े हो जाओ, फिर तुम्हें जो करना है फिर तुम करना है ना। डिटर्जेंट, है ना, वैसे ये सेंटेंस जो करना है वो करना ऐसा होता नहीं है, सुननी घर वालों की पड़ती है, पर हाँ नौकरी ले लो तो खुश रहोगे जीवन में। फिर डिटर्जेंट आ गया, डिटर्जेंट भी पढ़ाया मैंने, कांच यानी ग्लास के बारे में भी पढ़ाया। अब तुम कहोगे कांच यानी मैम ये तो मिरर हो जाएगा ना, हाँ बिल्कुल होगा, लेकिन यहाँ हम इसे ग्लास ही पढ़ते हैं। नेक्स्ट आते हैं उसके बाद कांच के बाद क्या होगा भाई, तो कांच हो जाएगा। फिर उसके बाद बढ़ते हैं आगे सीमेंट पत्थर, सीमेंट के बारे में मैंने आपको पढ़ाया और उसके बाद हमने उर्वरक फर्टिलाइजर, फर्टिलाइजर्स के बारे में डिस्कस किया है, है ना। तो हमने जाना कि उर्वरक क्या होते हैं, किन किन प्रकार के होते हैं, खेतों में कैसे प्रयोग किया जाता है। और अगर मैं आपको एग्रीकल्चर ही पढ़ाने जाती ना, ये एक अच्छा खासा बहुत बड़ा पार्ट है और बहुत मज़ा आता है, कैसे बुआई होती है, कैसे कटाई होती है, रबी की फसल, खरीफ की फसल, कब कौन सी फसलें आती हैं और उनको कैसे बोया जाता है, है ना। मतलब उसके पीछे केवल ये कहानी नहीं होती किसान आए, बीज फेंका और फिर चले गए, वो उगता रहेगा ना जीना। मतलब मेरे यहाँ जो आ, हमारे यहाँ कुछ रेंट पे रहते हैं, कुछ स्टूडेंट्स रहते हैं, है ना, उनकी पूरी फैमिली है, तो उनके जो फादर हैं, मतलब बहुत बड़ी फैमिली है, तो वो पूरी किसान ही किसानी ही करते हैं। तो मैं कभी कभी सुनती हूँ ना उनके मुंह से, है ना, बताते हैं वो लोग कि हमारे यहाँ ऐसा ऐसा होता है, मतलब बहुत मेहनत होती है। कई बार ऐसा होता है कि पूरी पूरा सब कुछ होने के बाद बहुत तेजी से पानी गिर गया, वो पूरी फसल ही बह के चली गई। मतलब ये तो कितना नेचुरल चीजों पर डिपेंड है ना कि इतनी महीनों मेहनत करने के बाद बारिश आई, वर्षा हुई और पूरी फसल बहकर चली गई। कई बार फसलें नष्ट भी हो जाती हैं और फिर बेचारे किसानों का क्या होता होगा, मतलब इतनी मेहनत करने के बाद अंत में फिर रिजल्ट जो है थोड़ा सा नेगेटिव भी हो जाता है। लेकिन हमारे किसान हमारे लिए बहुत कुछ करते हैं। आज हम जो ये तरह तरह की चीज़ें खाते हैं अपने किसानों के कारण ही खा पाते हैं, क्योंकि अगर वो मेहनत नहीं करते तो शायद हमें ये चीज़ें नहीं मिल पाती, वो चीज़ें हम तक नहीं पहुंच पाती, है ना। एनीवेज आज के लिए इतना ही। ये चैप्टर मैंने बहुत ही अच्छे से कंप्लीट करा दिया है। अब आपको क्या करना है, सेशन आपको पसंद तो आ ही गया होगा, है ना, और यदि ना आया हो तो कमेंट सेक्शन में जो भी डाउट है बिल्कुल से बिल्कुल पूछ लेना, कोई भी डाउट हमें छोड़ना नहीं है, हमें सारी चीजें अच्छे से क्लियर करनी है, कंप्लीट करनी है। तो अब आपका काम क्या है कि अब आपका काम ये है कि आपको पीडीएफ कहाँ से मिलेगी, तो हमारा टेलीग्राम चैनल है जिसका नाम है AEC Plus app and YT discussion channel, यहाँ जाना है आपको, इसे फॉलो सब्सक्राइब जो करना चाहो कर लेना भाई। और वहां पर आपको आज की तो पीडीएफ मिल ही जाएगी, इसके पहले की भी जो क्लासेस हो चुकी हैं, यानी कि जो पूरा फिजिक्स हो चुका है, यानी कि जो पूरी बायो हो चुकी है, यानी कि पूरी बायो में जो जूलॉजी हो चुकी है, जो बॉटनी हो चुकी है, सब यहाँ हो जाएगा। समझ रहे हो, सारी चीजें यहाँ पर कवर हो जाएंगी, ठीक है। अब इसी के साथ साथ आप हम हमारे एईसी चैनल की अगर मैं बात करूँ तो फेसबुक पे भी जुड़ सकते हैं एईसी से, जिसका नाम है एईसी एडवांस इंजीनियरिंग क्लासेस, जहां पर आपको बैचेस के रिगार्डिंग, कोई भी अगर नोटिफिकेशन आता है, वैकेंसी आती है उसके रिगार्डिंग और भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको आप हमारे फेसबुक पेज पर मिल जाएगी, जो कि इस नाम से है। साथ ही साथ इंस्टाग्राम पे भी आप AEC Plus को सर्च करके फॉलो कर सकते हैं और वहां पर भी फॉलो करेंगे तो भी आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। सो, मैं आशा करती हूँ कि आपको सारी कहानी अच्छे से क्लियर हो गई होगी और मैं ये भी आशा करती हूँ कि आप सभी मेरे कहने पर जैसे मैं नोट्स बनाती हूँ, आप सभी को प्रोवाइड कराती हूँ, आप भी वैसे ही नोट्स बनाते होंगे और वैसे ही पढ़ाई करते होंगे और वैसे ही पढ़ना भी है और वैसे ही पढ़ना भी है। क्यों पढ़ना है भाई वैसे ही? क्योंकि आपको यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें, अच्छी अच्छी चीज़ें मिल रही हैं, है ना। हमें हमारे टाइम पे नहीं मिली थी इस तरीके की चीज़ें, आपको मिल रही है। तो बस मैं यही कहूँगी, क्या होता है कि एक मेरा टारगेट ये भी रहता है कि जो चीज़ें मुझ तक नहीं मिली और मेरे कारण अगर किसी को मिल सकती है तो मैं उसके लिए अपना हंड्रेड परसेंट दूँ। तो इसीलिए मैंने आपको बायो अलग तरीके से पढ़ाया, मैंने पूरी फिजिक्स अलग तरीके से पढ़ाई, मैंने Chemistry ऑलमोस्ट जो कि एंड की कहानी है वो भी अलग तरीके से ही पढ़ाया, है ना। क्योंकि ये सारी चीज़ें हमें कभी पढ़ाई नहीं थी बैठा बैठा के कि आओ बेटा तुम ये पढ़ लो ये पढ़ लो, हमने दस जगह से पढ़कर अपना खुद का सिलेबस कंप्लीट किया था। तो मैं आपसे भी कह रही हूँ कि अभी आपको क्या करना है, अपने सिलेबस को कंप्लीट करना है, बिल्कुल डिमोटिवेट नहीं होना है। आप ये सोचोगे कि मैम इतना हम कैसे कवर करेंगे, सब करना पड़ेगा। गवर्नमेंट जॉब लेनी है, जीवन भर अगर खुशी से रहना है, है ना, किसी तरीके का कोई लोड नहीं चाहिए, तो अभी अपने आप के ऊपर जितना वर्क, जितनी मेहनत कर सकते हो सब कर डालो। क्योंकि एक टाइम ऐसा भी आएगा, एक वक्त ऐसा भी आएगा कि वक्त गुजर जाएगा और आपको लगेगा कि यार उस समय पढ़ लेता काश में, क्योंकि समय किसी का इंतजार नहीं करता है, वो इतना तेजी से गुजरता है। दो हज़ार चौबीस आने वाली है, अब दो हज़ार तेईस खत्म, चौबीस आने वाली है। अब आप यहाँ से सोच लो, अब आप यहाँ से सोच लो, समझ लो कि वक्त किसी का इंतजार नहीं करता है, मतलब वो पल भर में निकल जाता है। तो समय को यूज करो। एज तुम्हारा इतना तेजी से जाएगी कि तुम्हें पता भी नहीं चलेगा कि आज तुम कब इक्कीस से चौबीस, चौबीस से अट्ठाईस, अट्ठाईस से तीस पे पहुंच जाओगे। समझ रहे हो? कई वैकेंसीज ऐसी भी हैं फिर जहां पर तुम उसमें फॉर्म नहीं भर पाओगे। खैर आज के लिए इतना ही, ये तो थोड़ी ज्ञान की बात हो गई। मिलेंगे हम नेक्स्ट क्लास में जहां पर हम अगले चैप्टर को डिस्कस करेंगे। Thank you class.